दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ज्यादा ग्यानवर्धक और धन प्राप्ति का मूल मंत्र है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। आखिर औरत का वह कौन सा अंग बेशर्म होकर दबाने या चूसने से अचानक अपार धन की प्राप्ति होती है। लोग औरत का कौन सा अंग दबा और चुचकर अमीर बन जाते हैं। जो भी मनुष्य औरत का यह अंग दबाता या चूसता है, उसके घर में सदा मा लक्ष्मी का वास रहता है और मा लक्ष्मी की कृपा सदैव बनी रहती है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बताएंगे औरत का वह कौन सा अंग जिसे हर पुरुष को दबाना या चूसना चाहिए। एक गाव में शिव नाम का व्यक्ति रहता था, वह अपनी पत्नी से बहुत ज्यादा परेशान था, क्योंकि उसकी पत्नी बाद बाद पर हमेशा उसे ताना मारा करती थी। तुम्हारे पास है ही क्या, घर में खाने तक को कुछ नहीं है दोस्तों, उसके घर में बिल्कुल कंगाली छा गई थी। एक भी रुपया नहीं था, और उसके घर में खाने के लिए अन्य का एक दाना तक नहीं था। तुम्हें क्या दिक्कत है, तुम क्यों रो रहे हो, आखिर तुम्हें क्या परेशानी है। तब शिव ने साधू महाराज से कहा है, हे महाराज, मेरी एक पत्नी है, जो कि मुझे रोजाना ताना मारती है, मैं गरीब हूँ तो मैं क्या करूँ, कितना भी कुछ कर लूँ, लेकिन धन कामा ही नहीं पाता हूँ, अभी तक एक छोटा सा धन्धा था, वह भी पत्नी के क्लेश की वजह से चौपट हो गया, वह दिन रात मुझे से जगडा करती है, अब तो मैं दाने दाने के लिए परिशान हो गया हूँ, हमारे घर में खाने के लिए कुछ भी नहीं है, इसके अलावा पहनने के लिए वस्त्र भी नहीं है, लेकिन मैं अपनी पत्नी को समझता हूँ कि वह मुझे ताने ना मारे, वह मुझे से जगडा ना करें, लेकिन वह बिल्कुल भी नहीं मानती, साधुजी, इसी वजह से मैं बहुत ज्यादा परिशान हूँ, इसी वजह से मैं घर छोड़ कर यहां आया हूँ, और साधुजी कहते हैं, रो मत बेटा, मैं तुम्हें यह काम बताने जा रहा हूँ, तुम्हें औरत का सिर्फ यह अंग बेशर्म होकर कर दबा या चूस लेना है, अचानक तुम्हारे घर में धन की प्राप्ती हो जाएगी, तुम देखते ही देखते अमीर बन जाओगे। साधुजी कहते हैं, जो भी पुरुष औरतों का यह अंग दबाता या चूसता है, उसके घर में कभी भी धन की कमी नहीं रहती है, और ना ही उसके घर में लड़ाई होती है, या जो भी व्यापार करता है, उसमें हमेशा तरक्की होती है। साधुजी ने कहा, अब मैं तुमको औरत का वह अंग बताने जा रहा हूं, इसे ध्यान से सुनना, और अपने जीवन में इस पर जोर करना। तब शिव साधुजी महाराज की बातें बहुत गौर से सुनता है, और कहता है, जितना जल्दी हो सके, मुझे यह बता दो। दोस्तों तब ही साधुजी महाराज उस आदमी को एक कहानी सुनाते हैं, और बताते हैं, एक नगर में एक किसान रहता था। उसके बहुत सारे खेत थे, जिस पर वह दिन रात महनत करता था, उसके घर में किसान और उसकी पतनी रहा करते थे। उस किसान और उसकी पतनी ने आपस में बहुत ज्यादा प्रेम था। उसके घर में किसी भी प्रकार की लड़ाई जगडा या कलेश नहीं होता था। इसी वजह से उसके घर में सदैव मा लक्षमी का वास रहता था। और उसके खेतों में इतनी ज्यादा पैदावार होती थी कि वह दिन प्रतिदिन और अमीर होता जा रहा था। उस किसान और उसकी पत्नी ने इतना प्रेम था कि आसपास के लोग उन्हें देख कर जल जाया करते थे। धीरे धीरे उसके पूरे गाव के लोग जान गए। किसान और उसकी पत्नी में बहुत ज्यादा प्रेम है। धीरे धीरे यह बात उस नगर के राजा तक पहुँच गई दोस्तों किसान और उसकी पत्नी की बात जब राजा के पास पहुँचती है तो राजा भी उसके प्रेम की काफी ज्यादा तारीफ करते हैं वह सभी से बताते हैं कि हमारे नगर में एक किसान और उसकी पत्नी रहते हैं, जिन में कभी भी लड़ाई जगडा नहीं होते हैं, उन दोनों में आपस में इतना प्रेम है कि मैंने ऐसा अपनी जिंदगी में कभी भी नहीं देखा, एक बार की बात है, राजा पूरे नगर मे बात सुनकर कहते हैं दीपक प्रेम की निशानी होता है जिसके घर में घी का दीपक जलता है उसके घर में सदैव प्रेम बना रहता है और मैं चाहता हूँ कि जो प्रेम किसान और उसकी पत्नी के घर में है वह हमारे पूरे नगर में रहे पती और पत्नी के बीच इसी लिए मै राजा के सैनिक जाते हैं और हर और हर जगह नगर में ढूंडी पीट देते हैं और कहते हैं सभी के घर में राद भर घी का दीपक जलाना चाहिए दोस्तों राजा की बात मान कर सभी नगरवासी अपने घर में दीपक जला देते हैं लेकिन जैसे ही आधी रात होती है सभी के घर के दीपक भूच जाते हैं लेकिन किसान के घर का दीपक वैसे ही चलता रहता है दोस्तों दीपक हमेशा किस की पत्नी जलाती थी लेकिन उसकी बात नहीं मानती थी वह हमेशा अपनी मन मानी करती थी उसका जो भी मन करता था वह वही काम करती थी लेकिन किसान को इस बात से कोई भी दिक्कत नहीं होती थी क्योंकि किसान बहुत समझदार था किसान सोचता था यदि मैं अपनी पत्नी को रोक टोक करूंगा तो घर में बेवजह ही लड़ाई जगडा होंगे इसी वजह से कई चीजे किसान अपनी पत्नी की यह बातें अंदेखा करता था किसान इस वजह से अंदेखा करता था कि उसके घर में प्रेम बना रहे राजा अपने महल में छोड़ कर पूरे नगर का नजारा देख रहे थे उन्होंने देखा कि सारे नगर में किसी के घर में दीपक नहीं चल रहा है लेकिन किसान के घर में दीपक जल रहा है तब राजा अपनी रानी से बोलता है कि देखो किसान और उसकी पत्नी के घर में दीपक जगमगा रहा है लेकिन पूरे नगर में कहीं भी दीपक नहीं जल रहा है इसी से पता लगता है कि किसान और उसकी पत्नी में कितना प्रेम है तब राजा की पत्नी राजा से बोलता है कि जो किसान और उसकी पत्नी में प्रेम है वह किसान की पत्नी की वजह से है और इसी वजह से उसके घर में इतना ज्यादा प्रेम है दोस्तों जब राजा राजा राणी की बात सुनता है तो कहता नहीं तुम्हारा सोचना गलत है जो प्रेम किसान के घर में है वह उसकी पत्नी की वजह से नहीं है बलकि वह किसान की वजह से है राणी यहाँ पर किसान बहुत ज्यादा समझदार है आपका सोचना गलत है और यही वजह है जो कि उनके घर में कभी भी लड़ाई जगडा नहीं होता है राजा कहता है किसान समझदार है और राणी कहती है किसान की पत्नी समझदार है दोस्तों इसी तरह कुछ देर चलता रहा राजा कह रहे थे किसान समझदार है राणी कह रही थी किसान की पत्नी समझदार है इसी बात को लेकर राजा और राणी के बीच काफी जगड़ा हो गया इसके बाद राणी ने राजा की दाड़ी उखाड ली और राजा ने राणी को उठा कर पटक दिया इसके बाद राजा कहता है हम लोगों को जगड़ा करने की जरूरत नहीं है क्योंना हम किसान और उसकी पत्नी की परीक्षा ले ले सारा दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा लड़ाई करने के बाद इस बात पर राजा और रानी दोनों सहमत हो गए और दोनों की परीक्षा लेने के लिए तैयार हो जाते है तब राजा अपने महल में जाता है और एक पुरुष सैनि को बुलाता है और पुरुष सैनिक से बोलता है कि तुम किसान के पास जाओ और जो जो प्रश्ण मैं तुम से बोल रहा हूँ वह तुम किसान को बोल देना वह पुरुष सैनिक बोलता है ठीक है महाराज वह पुरुष सैनिक राजा की बात सुनकर किसान के पास जाता है उस समय किसान की पत्नी खेतों में गई थी लेकिन किसान की कुछ तबियत ठीक नहीं थी इस वजह से वह खेतों पर नहीं गया था इस समय पुरुष सैनिक किसान के घर पहुँच जाता है और किसान से कहता है मैं राज दर्बार से आया हूँ राजा साहब ने मुझे भेजा है दोस्तों किसान कहता है बताईए मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ आप बैठ जाएए मैं आपके लिए पानी लेकर आता हूँ तब बह सैनिक बोलता है कि नहीं तुम कुछ भी मतलो मैं राजा का सैनिक हूँ बस आपके पास राजा का समाचार लेकर आया हूँ तब किसान कहता है ठीक है सैनिक आप मुझे बताओ राजा साहब ने मेरे लिए क्या समाचार भेजा है सैनिक कहता है किसान राजा साहब ने यह बोला है कि यदि तुम अपनी पत्नी को छोड़ देते हो तो राजा जी आपको बहुत सारे हीरे जवाहरात और साथ में तुम्हारे जमीन से दो गुना ज्यादा जमीन राजा जी आपको गिफ्ट में देंगे इसके अलावा राजमहल का आधा हिस्सा भी आपको दिया जाएगा लेकिन जो किसान ने जवाब दिया वह सुनने लायक है किसान ने कहा राजा जी अपना पूरा राजमहल मुझे क्यों न दे लेकिन मैं अपनी पत्नी को नहीं छोड़ूँगा जाओ और अपने राजा से कह दो किसान ने ऐसा कहा है सैनिक जाता है और राजा को सारी बातें बताता है इस समय राणी वहाँ पर सैनिक की बात सुन रही थी सुनने के बाद राणी ने कहा आपने किसान की तो परीक्षा ले लेकिन किसान की पत्नी की परीक्षा नहीं ली है इस तरह से हम कैसे पता कर सकते हैं कि कौन समझदार है इसके बाद राणी ने कहा अब मैं भी किसान की पत्नी की परीक्षा लेना चाहती हूँ जब दोनों की परीक्षा हो जाएगी तभी पता चलेगा कि कौन समझदार है फिर रानी ने भी एक सैनिक बुलाया और कहा कि मेरी बात किसान की पत्नी को बोलना और याद रखना ये बात तभी बताना जब किसान वहां पर ना हो सैनिक ने पूछा कि रानी क्या बात बतानी है वह तो बताओ तो रानी ने सैनिक को सारी बात बता दी सैनिक किसान के घर जाता है और उसके घर में आवाज लगता है तो उसके घर से किसान की पत्नी निकाल कर आती है और कहती है बताओ क्या हुआ क्यों धिंडोरा पीट रहे हो तो सैनिक ने कहा कि राज महल से आया हूँ मुझे रानी ने भेजा है किसान की पत्नी ने कहा बताओ किसलिए आये हो तब सैनिक ने कहा रानी ने बोला यदि तुम अपने पती किसान को मार देती हो तो आपको बहुत सारे हीरे जवाहरात रानी आपको देगी और सात्मा एन राजमहल का आधा हिस्सा भी आपको मिलेगा इसके अलावा जितनी भी आपकी जमीन है वह तो आपकी रहेगी लेकिन उसकी दो गुना जमीन भी रानी आपको देगी ये बात सुनकर किसान की पतनी तयार हो जाती है कहती है ठीक है यदि मुझे इतना कुछ रानी साहिबा देगी तो मुझे मन्जूर है मैं अपने पती को मार दूँगी तब सैनिक पूछता है कि रानी को कैसे पता चलेगा कि आपने अपने पती को मार दिया है तब ही किसान की पत्नी बोलती है, मेरे घर में जो दीपक जल रहा है, जब मैं किसान को मार दूँगी, तो उसे बुझा दूँगी, तब ही आपको पता चल जाएगा कि मैंने किसान को मार दिया है, अब सैनिक किसान की पत्नी की बात सुनकर राज महल जाता है, और राणी को सा किसान की जानना जाए तुम लोग ऐसा करो किसान के घर जाओ और सारी बातें बता दो और उस किसान को बचा लो वरना किसान की पत्नी उसे मार देगी। रात में मारने के लिए बोला गया था लेकिन आपने अभी किसान को क्यों मार दिया तब वह किसान की पत्नी बोलती है कि किसान को तो मुझे मारना ही था रात में तो मुझे सिर्फ दिया ही बुझाना था इसलिए किसान को तो मैं दिन में ही मार दिया है सभी सैनिक तुरंथ ही किसान के घर से दोड़े दोड़े जाते हैं और राजा राणी को सारी बातें बताते हैं राजा और राणी क्रोध से आग बबुला हो जाते हैं इसके बाद राजा और राणी किसान की पत्नी को बंदी बना कर लाने के लिए अपने सैनिक से कहते हैं सैनिक जाते हैं, किसान की पत्नी को बंदी बना कर ले आते हैं, राजा किसान की पत्नी से पूछता है, ऐसा तुमने क्यों किया, तुम लालची औरत हो, तुम्हें पैसों से प्यार है, तब ही किसान की पत्नी ने जवाब दिया, और बताया कि मुझे तो किसान को पहले ही मारन तो राजा ने कहा ऐसा क्या करता था। तो आपके साथ ये काम करता था, तो किसान की पतनी बोलती है। नहीं महाराज, तब ऐसा नहीं करता था। तब राजा ने कहा, मैं समझ गया कि किसान ऐसा क्यों करता था। उसी समय साधु जी ने शिव से पूछा, तुम्हें कुछ समझ में आया, औरत का कौन सा अंग दबाने तथा चूसने से लोगों को अचानक धन की प्राप्ती होती है। तो शिव ने कहा है, साधु जी मुझे अभी समझ में नहीं आया। तभी साधु जी कहते हैं, अगर अभी समझ नहीं आया, तो मैं फिर से आपको बताता हूँ, किसान अपनी पत्नी के साथ पहला काम करता था, वह उसके नाक के उपरी हिस्से को अपने उंगली से दबाता था, तो जिस भी मनुष्य के घर में पैसों की किल्लत है, उसे अपन उंगली से औरत के नाक के उपरी हिस्से को जरूर दबाना चाहिए, दोस्तों औरत के नाक के उपरी हिस्से को बहुत शुभ माना जाता है, इसी वजह से जो यह काम करता है, वह हमेशा धनवान पुरुष बन जाता है, दूसरा काम है, जो भी पुरुष औरत के कान का पिछ आपसे प्रसन्न हो जाती है और अपार धन देता है और आपने एक बात तो जरूर सुनी होगी और ते माता लक्ष्मी का रूप मानी जाती है इसी वजह है इस संसार में जो भी मनुष्य या जो पवित्र काम करता है उसका घर धन से भर जाता है जो कि इस कहानी में किसान भी अ किसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं और हां कमेंट में हर हर महादेव लिखना ना भूले धन्यवाद